Israel Palestine और इंडिया को लेकर एक काफ़ी इंटरेस्टिंग कहानी है जिसमें इंडिया की पावर की झलक दिखाई देती है। पहले हमारी फॉरेन पॉलिसी हुआ करती थी जिसमें हम सभी मुल्कों से इक्वल डिस्टेंस बनाकर रखते थे, लेकिन अभी इसमें कुछ बदलाव हुआ है और इसी को लेकर एक कहानी भी है। कुछ साल पहले प्रधानमंत्री इसराइल की यात्रा करते हैं और यात्रा करने के बाद वापस आ जाते हैं। फिर उनका अगला जो दौरा होना होता है वो पैलेस्टाइन में होना होता है और जब वो पैलेस्टाइन जा रहे होते हैं तो उसके बाद वहाँ पर Jordan के किंग से उनको एक ऑफर मिलता है, एक इनविटेशन मिलता है कि आप जो यहाँ पर जाने के लिए हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल करेंगे वो हमसे लीजिएगा, अपना हेलीकॉप्टर आप मत लाइएगा। और हमारे प्राइम मिनिस्टर इस ऑफर को एक्सेप्ट कर लेते हैं। जब ये ऑफर मिला इसके बाद कुछ ऐसे कयास लगाए जा रहे थे कि शायद इसराइल इस चीज़ को लेकर खुश नहीं होगा कि जो भारत के प्रधानमंत्री हैं वो पैलेस्टाइन जा रहे हैं, क्योंकि पैलेस्टाइन और इसराइल के जो रिश्ते हैं वो आज भी कुछ अच्छे नहीं हैं। लेकिन इसराइल ने यहाँ पर नाराज होने के बजाय भारत के प्रधानमंत्री को कहा कि ठीक है, आप इस हेलीकॉप्टर में तो जाइए, लेकिन इसके साथ हमारे छह एयरक्राफ्ट आपको एस्कॉर्ट करेंगे पैलेस्टाइन तक, ताकि आप सुरक्षित तरीके से वहां पर पहुंच सकें। अगर आप देखें रिश्ते वैसे Jordan और इसराइल के भी कुछ खास अच्छे नहीं हैं, लेकिन Israel Palestine के रिश्ते तो बिल्कुल ही अच्छे नहीं हैं। इसके बावजूद भी भारत के प्रधानमंत्री को सुरक्षा प्रदान करने के लिए ये तीनों मुल्क जो थे आपस में अच्छे से काम कर रहे थे।